नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. हम 2023 में आपकी राशि के अनुसार आपके आने वाले भविष्य की बात करेंगे, जिसमें कि आपको बताएंगे कि आपकी राशि के अनुसार आपका लिए नया वर्ष क्या संकेत लेकर आया है। जैसे नए वर्ष में करियर कैसा रहेगा, वित्तीय मामलों में आपके पास पैसे आएंगे या खर्च का बोझ बढ़ेगा, ग्रहों की चाल से आपका भाग्योदय होगा या नहीं, लव लाइफ में रोमांस रहेगा या फिर परेशानियां आएंगी, परिवार में सभी सदस्यों के साथ आपका व्यवहार कैसा रहेगा, ये सब बातें आप जानेंगे। लेकिन इससे पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। वर्ष 2023 में अगर हम धनु राशि के राशिफल की बात करें तो पूरा वर्ष आपके लिए कैसा रहेगा ये जानने से पहले हम धनु राशि के लिए धनु राशि के व्यक्तियों के विषय में कुछ जान लेते हैं। धनु राशि के जातक विचारों में बहुत आज़ाद होते हैं। बुद्धिमान लोगों के प्रति ये लोग आसानी से आकर्षित हो जाते हैं। इस राशि के जातक दिल से साफ और विश्वास योग्य होते हैं। कार्य क्षेत्र में ये लोग अच्छे अध्यापक और दार्शनिक साबित होते हैं। धनु राशि के जातक भविष्य को लेकर आशावादी नजरिए से देखते हैं। आपकी आंखें चमकदार होती हैं और आप सामान्य रूप से प्रसन्न रहते हैं। धनु राशि के लोग बहुत अच्छे तथा हंसमुख स्वभाव के होते हैं। ये लोग अपने प्रभावी, असाधारण और आध्यात्मिक प्रवृत्ति से किसी भी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर लेते हैं। महत्वाकांक्षी और दूसरों के लिए प्रेरणादायक होते हैं। ये पूरे उत्साह और साहस के साथ अपने काम को अंजाम देते हैं। 2023 में इनके करियर की बात करें तो वर्ष की शुरुआत में ही शनि की साढ़े साती से आपको छुटकारा मिलेगा। ये एक सुखद संयोग है। ये वर्ष नई उपलब्धियां, नई उम्मीदों के लिए जाना जाएगा। इस वर्ष आपको कार्य क्षेत्र में भरपूर सफलता मिलेगी। इस वर्ष आपको करियर में कई अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। यहाँ तक कि आप इतने भाग्यशाली होंगे कि आपको अपने कौशल के दम पर नौकरी भी मिलेगी। इसमें ना सिर्फ आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा बल्कि आप अधिक मेहनत करने के लिए प्रेरित भी होंगे। आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति अप्रैल तक कोई बड़ा कार्य होने के संकेत भी दिला रहे हैं। अप्रैल के पश्चात बृहस्पति का गोचर मेष राशि में होने से आपको व्यापारिक मामलों में आशातीत सफलता प्राप्त होगी। अगर 2023 में आपके पारिवारिक जीवन की बात करें, धनु राशि वालों को पारिवारिक जीवन इस वर्ष अच्छा रहेगा। परिवार में कोई मांगलिक कार्य होने की प्रबल संकेत मिल रहे हैं। अगर कोई नया घर लेने की सोच रहे हैं तो इस वर्ष सफलता आपको मिल सकती है। माता पिता की सेहत को लेकर जो चिंताएं चल रही थी इस वर्ष दूर होंगी। माता पिता को कोई धार्मिक यात्रा आप करवा सकते हैं। अप्रैल तक संतान से संबंधित जो चिंताएं हैं वह अप्रैल के बाद दूर हो जाएंगी। परिवार में कोई मांगलिक कार्य होने की संभावना इस वर्ष बनती है। अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो इस वर्ष स्वास्थ्य जीवन में बहुत ही बढ़िया रहेगा। शनि की साढ़े साती समाप्त होने से मानसिक चिंताएं आपकी दूर होंगी, जिससे कि स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। किंतु राहु का गोचर पंचम भाव में कुछ पेट संबंधित परेशानियां दे सकता है। अप्रैल के पश्चात इन परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा, लेकिन खान पान में आपको ध्यान रखने की सलाह दी जाती है। योगाभ्यास करते रहिए और ये आपके लिए बेहतर रहेगा। घर का वातावरण अच्छा रहने से मानसिक सुख शांति बनी रहेगी। आपकी शिक्षा, परीक्षा और तथा प्रतियोगिता की बात करें तो शिक्षा के क्षेत्र में धनु राशि के जातकों को अतिरिक्त मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी। एकाग्रता को भंग न होने दें। पांचवें भाव में राहु का गोचर एकाग्रता को भंग करता है। अप्रैल में देवगुरु बृहस्पति जैसे ही आपके पंचम भाव में गोचर करेंगे, शिक्षा के मामलों में आशातीत सफलता आपको मिलनी शुरू हो जाएगी। किसी उच्च संस्थान में दाखिले लेने के इस वर्ष आपका सपना अवश्य पूरा होगा।
2023 में धनु राशि के वित्तीय राशिफल की बात करें तो धनु वित्तीय राशिफल 2023 के अनुसार पूरे वर्ष धनु राशि के जातकों को अपने जीवन में वित्त संबंधी समस्याओं को सुलझाने के लिए प्रयासरत रहना चाहिए। हालांकि ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके पास किसी न किसी माध्यम से धन प्राप्ति के योग बनते रहेंगे। आपका वित्तीय संतुलन बना रहेगा। फिर भी इस वर्ष विशेष रूप से आपको फरवरी से अप्रैल, अगस्त और सितंबर तथा दिसंबर के महीने में खर्च के प्रति सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि इस दौरान बेवजह के खर्च आपको आपका सिरदर्द बढ़ा सकते हैं और वित्तीय असंतुलन भी बढ़ा सकते हैं, आपका वित्तीय संतुलन बिगड़ सकता है। 2023 में धनु राशि के प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन आपके लिए उत्तम नहीं रहेगा। आप अपना प्रेम की बात किसी को अपने दोस्तों के साथ शेयर ना करें। आपके प्रेम में कई तरीके के उतार चढ़ाव बने रहेंगे। आप अपने प्रेमी को मनाने में आपको कठिनाइयाँ और संघर्षों का सामना करना पड़ेगा। वो आपसे रूठे रूठे से रहेंगे। दाम्पत्य जीवन हालांकि आपका खुशहाल रहेगा, पत्नी का प्यार भरपूर मिलेगा। शादीशुदा लोगों को दाम्पत्य जीवन में कलह बना हुआ है या फिर कोर्ट कचहरी के मामले अगर चल रहे हैं तो वो खत्म होंगे और दोनों साथ में रहेंगे।
ये वर्ष आपके लिए अच्छा रहे, कोई परेशानी ना हो, इसके लिए आप कुछ उपाय कर सकते हैं। वर्ष की शुरुआत में भगवान विष्णु को पीले पुष्पों की माला पहनाएं और हर गुरुवार को गाय को हरा चारा, गुड़, चना आदि खिलाते रहें। घर से दूर किसी पार्क या मंदिर में पीपल का पेड़ लगाएं और हर बृहस्पतिवार को उसकी पूजा करें। वीडियो में दी गई जानकारी अगर उपयोगी लगे, अच्छी लगे, जानकारी शिक्षाप्रद हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।